अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सानिया नईम है, मैं एक डेंटल सर्जन हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी important vitamins and minerals जो कि हमारे danto के लिए भी और हमारी बॉडी के लिए भी बहुत यूज़फुल हैं। तो ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपनी फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। सबसे पहले हमारे पास आता है calcium. Calcium जो होता है हमारे हड्डियों को भी मजबूत बनाता है और हमारे danto की जो हड्डी होती है, enamel पहली लेयर जो होती है danto की, उसको मजबूत बनाता है, हमारे जबड़ों को भी मजबूत बनाता है। अगर आपके danto में calcium की कमी होगी तो आपके दांत कमज़ोर होंगे। अब मैं आपको बताऊंगी कि हमारे पास calcium किन किन चीज़ों में पाया जाता है। डेयरी प्रोडक्ट्स हो गई, दूध, दही, चीज़, उसके अलावा ब्रोकोली और नट्स में वाफिर मिकदार में पाया जाता है। उसके बाद आता है हमारे पास vitamin D. Vitamin D जो होता है calcium को एब्जॉर्ब कराता है, मतलब कि ये भी हड्डियों को मजबूत बनाता है। अगर आपकी बॉडी में vitamin D की कमी है तो आप calcium जितना मर्जी ले लें, calcium को एब्जॉर्ब ही नहीं होगा तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं है। Vitamin D जो है हमारे पास किन किन चीज़ों में पाया जाता है? चावल हो गए, गंदम, जौ, मकई, बार्ले, मशरूम्स, फैटी फिश, इन सब चीज़ों में पाया जाता है।
Vitamin D का जो नेचुरल सोर्स है वो है सनलाइट। जब आपकी बॉडी सनलाइट में एक्सपोज होती है तो vitamin D प्रोड्यूस होता है।
सेकंड जो लार्जेस्ट इंपॉर्टेंट मिनरल है हमारे पास वो होता है phosphorus. Phosphorus जो होता है वो calcium की मदद करता है हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाने में, danto को भी स्ट्रॉन्ग करता है और हड्डियों को भी स्ट्रॉन्ग बनाता है। और इसके अलावा इसके पास प्रॉपर्टी होती है टिश्यू रिपेयर की, मतलब कि ये gums, हमारे जो मसूड़े हैं उनको भी मजबूत बनाता है। Phosphorus जो है हमारे पास किन किन चीज़ों में पाया जाता है? प्रोटीन्स, मसूर की दाल हो गई, सोयाबीन, उसके अलावा चीज़, कद्दू के बीज, इन सब चीज़ों में वाफिर मिकदार में पाया जाता है। थर्ड जो हमारे पास इंपॉर्टेंट लार्जेस्ट मिनरल है वो है पोटेशियम। पोटेशियम जो है vitamin D की मदद करता है और हमारे पास बोन की जो हमारी हड्डियों की डेंसिटी है उसको बढ़ाता है, यह हमारी हड्डियों को भी मजबूत बनाता है। दूसरा हमारे पास ये है कि मैग्नीशियम के साथ मिलके हमारे खून को एसिडिक होने से रोकता है। अगर आपकी बॉडी में पोटेशियम की कमी होगी तो आपकी हड्डियां कमज़ोर होंगी और आपके दांत भी अल्टीमेटली कमज़ोर होंगे। पोटेशियम जो है हमारे पास किन किन चीज़ों में पाया जाता है? Kiwi, pineapple, banana, potato, sweet potato और आलू बुखारा, इन सब चीज़ों में पाया जाता है। उसके बाद आता है हमारे पास विटामिन के। विटामिन के जो होता है हमारी हड्डियों के इर्द गिर्द प्रोटेक्टिव शील्ड बनाता है। उसके अलावा हमारे पास एक प्रोटीन बनाता है ऑस्टियोकैल्सिन, जो कि हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाती है। विटामिन के जो है हमारे पास खून को जमने में मदद देता है, मतलब कि ब्लड क्लॉटिंग कराता है। अगर आपकी बॉडी में विटामिन के की कमी होगी तो उससे ये होगा कि आपकी हीलिंग प्रॉपर्टीज़ जो है वो स्लो हो जाएंगी, ब्लड आपको ज़्यादा निकल सकता है। अगर आपको कोई ज़ख़म हो गया, कोई चोट लगी तो उसकी वजह से ब्लीडिंग आपको ज़्यादा हो सकती है अगर आपके बॉडी में विटामिन के की कमी है तो।
विटामिन के जो है हमारे पास किन चीज़ों में पाया जाता है? ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हो गई, पालक, मेथी, बंद गोभी और ब्रोकोली में पाया जाता है। vitamin C जो है हमारी बॉडी में बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन है क्योंकि हमारी कुव्वत मुदाफ़त को बढ़ाता है और हमारे gums मसूड़ों को स्ट्रॉन्ग करता है और मुंह के जो सॉफ्ट टिश्यूज़ हैं उनको भी वेट और हेल्दी रखता है। हमारे पास vitamin C वाफिर मिकदार में सिट्रस फ्रूट्स में मौजूद होता है। स्ट्रॉबेरी, लीमू, किन्नू, संतरा, इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा मिकदार में मौजूद होता है। उसके अलावा हमारे पास ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में जैसे कि पालक, मेथी, बंद गोभी, कैप्सिकम, इन सब चीज़ों में पाया जाता है। उसके बाद हमारे पास आता है विटामिन ए। विटामिन ए जो है हमारे ओरल म्यूकोजा को हेल्दी रखता है और वेट रखता है। तो जिन लोगों में मुंह सूखने की शिकायत होती है, ड्राई माउथ होता है, उनमें विटामिन ए की डेफिशिएंसी होती है। विटामिन ए जो है उसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं हमारे मुंह में। जिनका मुंह खुश्क होता है या सूखता है उसमें हमारे पास क्या होता है कि हमारे मसूड़े स्वेल कर सकते हैं, सूज सकते हैं, उनमें से खून निकल सकता है और दांतों में कीड़ा लगने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। उसके अलावा हमारे पास विटामिन ए जो है आँखों के लिए भी बहुत मुस्तफ़ीद है और हमारी बॉडी की ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए भी बहुत ज़रूरी है। अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारे पास विटामिन ए आप किन किन चीज़ों से ले सकते हैं। ऑरेंजेस हो गए, अंगूर, पालक, मेथी, बंद गोभी, कैरेट, टमाटोज़, इन सब चीज़ों में हमारे पास विटामिन ए डायरेक्टली मौजूद नहीं होता। इनमें बीटा कैरोटीन की क्वांटिटी जो होती है ज़्यादा होती है। हमारी बॉडी जो है बीटा कैरोटीन को कन्वर्ट कर लेती है विटामिन ए में। उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगी और आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।